Hello students, welcome to Global Online. So HPSET 2024 examination के फाइनल रिजल्ट का सभी स्टूडेंट्स इंतजार कर रहे हैं एंड आज के वीडियो में आप सबके लिए कुछ इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन मैं लेकर आई हूँ। सो, एक news article में इस रिजल्ट के बारे में बात की गई है जो मैं आप लोगों के साथ डिस्कस करूंगी। इसमें जो भी न्यूज़ है वो रियल है या फेक है, जो भी इंफॉर्मेशन उसमें दी है वो आपके सामने ही हम डिटेल में डिस्कस करेंगे। सो, इसी के साथ फिर बढ़ते हैं आगे। तो ये आर्टिकल स्टूडेंट्स आप देख सकते हो फर्स्ट जुलाई 2024 को जारी किया गया था। इसमें क्लियरली लिखा है HPSET result 2024, इसकी कट ऑफ क्या रहेगी और स्कोर कार्ड का लिंक भी दिया गया है। तो सबसे पहले यहाँ पर लिखा है Himachal Pradesh Public Service Commission will release HPSET result 2024 in July month. So देखिए जुलाई मंथ स्टार्ट हो चुका है। तो जैसे हम लोग भी पहले एक बार बात कर रहे थे कि जुलाई में हम एक्सपेक्ट कर रहे हैं रिजल्ट का, तो कब आपका रिजल्ट आ सकता है, तो ये डेट में थोड़ा सा अभी क्लियर क्लैरिटी हम लोगों को मिलने लग चुकी है। लेकिन उससे पहले आप लोगों को एक चीज और बताती हूँ, इस आर्टिकल को पहले पढ़ लेते हैं। HPSET is a state level test, ठीक है। यहाँ पर लिखा है कि रिजल्ट जो है वो एक्सपेक्टेड रहेगा जुलाई में और स्टूडेंट्स को अपने रोल नंबर और रजिस्ट्रेशन नंबर के साथ साथ अपनी डेट ऑफ बर्थ एंटर करके अपना रिजल्ट आप सभी आसानी से चेक कर सकते हैं। तो अभी रिजल्ट इसका फिलहाल नहीं आया है एंड ये जो शेयर कर रही हूँ आर्टिकल आपके साथ, ये एक न्यूज़ का आर्टिकल है ऑफिशियल वेबसाइट पर या फिर ऑफिशियली ये कोई भी इंफॉर्मेशन अभी जारी नहीं की गई है। तो एक बात तो आप लोगों को मैं यही पहले बताना चाहती हूँ कि जब तक कोई भी चीज़ ऑफिशियल वेबसाइट पर रिलीज ना की जाए, एक तो तब तक उन लिंक्स पर विश्वास मत कीजिएगा। एंड रही बात रिजल्ट के डेट्स की, तो यही एक्सपेक्टेड है कि एटलीस्ट 15 जुलाई के बाद आपका रिजल्ट आने के चांसेस हैं। ऐसा मैं क्यों कह रही हूँ, क्योंकि देखिए एग्जामिनेशन में एक तो काफ़ी टाइम हो चुका है, आप लोगों के लिए ऑलरेडी प्रोविजनल आंसर की जारी हो चुकी है, तो हम ये एक्सपेक्ट कर रहे हैं कि अभी ऑफिशियली आप लोगों की फाइनल आंसर की जारी कर दी जाएगी। प्रोविजनल ऑलरेडी हो चुकी है, फाइनल आंसर की जारी कर दी जाएगी। मे भी हो सकता है 15 से 20 जुलाई तक ये रिलीज कर दी जाए। इसी से आप लोगों को एक क्लियर आइडिया मिल जाएगा कि आउट ऑफ 300 आप कितना स्कोर कर पा रहे हो और आप लोग एग्जाम को क्वालिफाई कर पाओगे या फिर नहीं। इसके साथ ही इसी के फिर एक बार फाइनल आंसर की आ जाती है, बच्चों को रिजल्ट तो पता चल ही जाता है, फिर भी स्टूडेंट्स इसी के 10 से 12 दिन के अंदर अंदर फाइनल रिजल्ट भी हमेशा रिलीज कर दिया गया था। तो हम अभी वापस यही चीजें एक्सपेक्ट कर रहे हैं कि इसी तरीके से पैटर्न को फॉलो किया जाएगा, आंसर की आने के साथ साथ ही रिजल्ट भी अनाउंस कर दिया जाएगा। तो आप सभी स्टूडेंट्स तैयार रहिए, कभी भी रिजल्ट आ सकता है। जैसे ही किसी को कोई इन्फॉर्मेशन मिलती है हम उसको जरूर डिस्कस कर लेंगे।